हेलो गाइस, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का आपके अपने ही चैनल Fantasy Buzz पे। हम यहाँ पे बात करेंगे वेस्ट इंडीज़ वर्सेस इंग्लैंड के बीच में जो फर्स्ट टी ट्वेंटी खेला जाएगा। देखो अभी ओडीआई सीरीज़ खत्म हुआ है, अब टी ट्वेंटी खेला जाएगा। फैंटेसी टीम किस तरीके से बना सकते हो, क्या स्ट्रेटेजीज अपना सकते हो ये टी ट्वेंटी सीरीज़ में, क्योंकि दोनों टीमें ना देखो बहुत ज़्यादा अनप्रेडिक्टेबल है। आपको पता होना चाहिए कौन से खिलाड़ी का नेचर किस तरीके से है, स्ट्रेंथ वीकनेस क्या है, ताकि आप अच्छी टीम बना पाओ। ये मुकाबले का एक और <laughs> दिक्कत है, अ, सुबह साढ़े तीन बजे स्टार्ट होगा, तीन बजे मैच का टॉस हो जाएगा। तो यदि आप जग पाओ तभी इस मैच में इन्वेस्ट करना, अदरवाइज मत करना। ये मुकाबला ब्रिज टाउन बारबाडोस के ग्राउंड पे खेला जाएगा। कैसा रहता है ये विकेट, देखो इंटरनेशनली अगर हम बात करें तो बाईस मुकाबले यहाँ खेले गए जहाँ वन फिफ्टी एट का फर्स्ट इनिंग का एवरेज स्कोर रहा है। ठीक है, आपको ठीक ठाक स्कोरिंग दिख रहा होगा। अगर आप बात करोगे सी पी एल मैचेस की जो दो हज़ार तेईस में मोस्ट रिसेंट खेले गए हैं, तो उसमें क्या हुआ है, पाँच मुकाबलों में दो सौ तीन का फर्स्ट इनिंग का एवरेज स्कोर, वन सिक्सटी टू का सेकंड इनिंग का average score, twenty nine wicket spin, thirty wicket pacers. यानी यहाँ से आपको बल्लेबाज और स्पिन को थोड़ा एक्स्ट्रा एडवांटेज दिख रहा होगा। ठीक है, अगर आप ये मैचेस भी देखोगे ना जो पांच मुकाबले खेले गए उसका डिटेल में स्पिन को कितने विकेट मिले, पेस को कितने विकेट मिले और स्कोरिंग कैसी हुई है, तो देखो इतनी मुश्किल नहीं हुई है स्कोरिंग करने में। यदि खुद बल्लेबाज खराब खेले तो वो अलग बात है, या फिर जैसे कुछ एक प्लेयर होते हैं, कुछ एक टीम होती है जो स्पिन की अच्छी खिलाड़ी नहीं होती है, तो वो लोग शायद अच्छा स्कोर ना कर पाए, लेकिन ऐसा कुछ नहीं है कि पिच से बहुत ज़्यादा मुश्किल होगा रन्स बनाने के लिए। ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। मैं इसलिए बोल रहा हूँ कि स्पिन को क्यों यहाँ पे विकेट मिलते हैं, क्योंकि जो कैरेबियन कंडीशंस होती है ना, जनरली ये फर्स्ट इनिंग में भी स्पिनर्स को टर्न देती है। ठीक है, तो डेट्स वाई मैं बोल रहा हूँ। देखो विकेट मिलना ना मिलना वो अलग बात है, लेकिन टर्न मिलता है तो अगर जो विकेट टेकिंग नेचर के स्पिनर है ना उनको काफ़ी फ़ायदा होता है। तो ये चीज़ें हैं, समझ के चलना। इसके अलावा आफ्टर टॉस कोई पिच से रिलेटेड न्यूज़ आती है वो मैं टेलीग्राम पे आपको बता दूंगा, तो टेलीग्राम से जुड़ जाना। वीडियो के डिस्क्रिप्शन कमेंट सेक्शन के सबसे पहले कमेंट में लिंक है। दोनों टीमों के बीच में चौबीस बार मुकाबले खेले गए, वेस्ट इंडीज़ ने चौदह बार, इंग्लैंड ने दस बार जीते। रेन के चांसेस नहीं है, मैच पूरा होता हुआ दिखेगा। ये दोनों टीम का बैटिंग बॉलिंग स्टाइल है, कौन राइट हैंडर है, कौन लेफ्ट हैंडर है, कौन ऑफ ब्रेक स्पिनर है, कौन लेग ब्रेक स्पिनर है, कौन लेफ्ट हैंडर राइट हैंडर, ये देखते हुए चलना। यहाँ पर ना तीन लेफ्ट हैंडर है सिमरन हिटमायर तक। ऑफ स्पिनर यहाँ पे मोइन अली, लिविंगस्टन और Will Jacks, ये राइट आर्म मीडियम भी करते हैं गेंदबाजी। ठीक है, तो ये कुछ मैचअप्स थे। वेस्ट इंडीज़ की playing eleven with recent score, पहले इनके इंपॉर्टेंट प्लेयर देखो, Brandon King, Nicholas Pooran, Rovman Powell, Russell, Holder और सेफर्ड। ठीक है, ये फोर्ड की जगह मोटी को भी खिला सकते हैं, तो दो यहाँ पे चॉइसेस है, क्योंकि फिर अकील हुसैन और मोटी दो इनके मेन स्पिनर, ये इनके तीन तेज गेंदबाज हो जाएंगे। जरूरत पड़ती है तो Powell can also bowl, Kyle Mayers can also bowl. ठीक है, तो ये तीन, ये चार आपको ठीक ठाक ओवर डालते हुए दिखेंगे। पाँचवें नंबर पे है फोर्ड, फोर्ड की जगह मोटी खेलेंगे तो वो, और अगर इनमें से कोई शेयर करेगा तो वो फोर्ड है। ठीक है, और अगर मोटी खेलेंगे तो शायद वो शेयर ना करे, फिर रसल शेयर कर सकते हैं, या जो भी महंगा साबित हो वो शेयर कर सकता है, और वो पॉवेल और काइल मेयर्स के खाते में जा सकता है। ठीक है, ये बॉलिंग डिपार्टमेंट से न्यूज़ हो गई। रिसेंट फॉर्म देखो, अ, यहाँ पर थोड़ा सा एवरेज फॉर्म है काइल मेयर्स का, एक मैच में अच्छा किया हुआ है। किंग का फॉर्म अच्छा नहीं था और उसके बाद पूरन का फॉर्म एक मैच में अच्छा है टी ट्वेंटी में, और ओडीआई में साई होप काफ़ी अच्छा कर रहे थे। पॉवेल ठीक ठाक फॉर्म है, रसल का फॉर्म अच्छा है, होल्डर का फॉर्म अच्छा है और सेफर्ट का भी फॉर्म अच्छा था। अकील हुसैन ने ठीक ठाक फॉर्म तो दिखाया है, लेकिन ये डोमेस्टिक लेवल के मैचेज हैं, टी ट्वेंटी के ही मैचेज है लेकिन डोमेस्टिक लेवल के। फोर्ड का फॉर्म ठीक ठाक था लिस्टे में अभी अभी जो इन्होंने एक मैच खेला था ना इंग्लैंड के अगेंस्ट, उसमें तीन विकेट भी लिया था, ठीक है। तो ये आपको ध्यान रखना है। ये इनके पावर प्ले के गेंदबाज जेसन होल्डर, एम फोर्ड। अगर यहाँ पे काइल मेयर्स आ जाए तो चौंकना मत, तो कभी कभी पावर प्ले में एक ओवर लेके आ जाते हैं। जेसन होल्डर, सेफर्ड और रसल डेथ डेथ में दिख सकते हैं आपको। ये इनके प्लेयर वाइज स्टैट्स हैं, हर एक प्लेयर का आपको स्टैट्स देखने मिलेगा। से होप का इक्कीस का एवरेज है, एक सौ सत्ताईस का स्ट्राइक रेट है। और यहाँ पर मान लो आपको किसी प्लेयर का डिटेल में स्टैट्स देखना है तो कैसे देखोगे, जैसे Rovman Powell right hand batsman, right arm fast medium गेंदबाज, तिरसठ मैच की तिरपन इनिंग में एक हज़ार बयासी रन बनाया, पच्चीस का एवरेज है, एक सौ चालीस स्ट्राइक रेट, एक बार हंड्रेड और चार बार पचास किया, तिरसठ मैच की ग्यारह इनिंग में पाँच विकेट भी निकाले। तो इनका अच्छा स्टैट्स है, तो इनको ऐसे हमने येलो कलर से मेंशन कर दिया ताकि आपको एक नज़र में समझ में आ जाए किस प्लेयर का स्टैट्स कैसा है। अभी आप सिर्फ स्टैट्स पे फोकस करो, किसका अच्छा है नहीं है, ठीक है, एक नज़र में समझ जाओगे। जब हम टीम बनाएंगे ना तो वहाँ पे हर एक प्लेयर की डिटेल वाइज सिलेक्शन समझेंगे, कब करना है कब नहीं करना है। ये मत समझना कि अभी मैं आपको जस्ट ऐसे दिखा दे रहा हूँ तो बताऊंगा नहीं, आगे बताऊंगा। अभी सिर्फ स्टैट्स पे फोकस करो, ठीक है। इसके अलावा टेलीग्राम से नहीं जुड़े हो तो टेलीग्राम से जुड़ जाओ, वीडियो के डिस्क्रिप्शन एंड कमेंट सेक्शन के सबसे पहले कमेंट में लिंक है, फटाफट जाओ जुड़ जाओ, इंपॉर्टेंट है। आफ्टर टॉस की अपडेट आपको वहीं पे दी जाती है। अब देखो इंग्लैंड की playing eleven with recent score, इनके जो इंपॉर्टेंट प्लेयर है Buttler, Duckett, Harry Brook, Moeen Ali, Sam Curran, Atkinson, Adil Rashid, Topley, ये इनके इंपॉर्टेंट प्लेयर है। इनके बॉलिंग ऑप्शंस की बात करें तो ये चार इनके मेन गेंदबाज रहेंगे, जिसमें मेन स्पिनर रहेंगे आदिल रशीद। पांचवें गेंदबाज के रूप में ये लोग मोइन अली और लिविंगस्टन का यूज़ करेंगे, ज़रूरत पड़ती है तो Will Jacks can also bowl, but मुझे लगता है ये दोनों को यूज़ किया जाना चाहिए। रिहान अहमद शायद बाहर रहे क्योंकि आदिल रशीद इनके मेन स्पिनर आ गए हैं और ये दोनों इनके पार्ट टाइमर भी रहेंगे। तो इस तरीके से कुछ इनका बॉलिंग डिस्ट्रीब्यूशन होगा। और रिसेंट फॉर्म देखो तो अभी टी ट्वेंटीज़ में ये फॉर्म था फिल फिल सॉल्ट का, ओडीआई में इन्होंने ये किया है। बटलर का फॉर्म ओडीआई में उतना अच्छा नहीं था, Will Jacks ने ठीक ठाक किया हुआ है। बेन डकेट का फॉर्म उतना अच्छा ठीक ठाक है, मतलब एक मैच में सेवेंटी वन, एक मैच में हंड्रेड था, बाकी बीच में दो मैचेस में फ्लॉप रहे थे। लिविंगस्टन का फॉर्म ठीक ठाक है, मोइन अली का फॉर्म भी डिसेंट है, मतलब मोस्टली प्लेयर्स का फॉर्म डिसेंट है, देखते हुए चलना है यहाँ पे। ओडीआईज में रीस टॉपले का फॉर्म काफ़ी अच्छा था, आदिल रशीद का फॉर्म काफ़ी अच्छा था, जी एटकिंसन ने काफ़ी अच्छा किया था, ठीक है। तो मोस्टली प्लेयर का फॉर्म अच्छा है, बीच में कुछ प्लेयर्स का फॉर्म डिसेंट है। Sam Curran Topley power play के गेंदबाज, टॉपले डेथ में आएंगे, सैम करन और एटकिंसन जो है एक एक ओवर लेके आ सकते हैं, ठीक है। ये इनके प्लेयर वाइज स्टैट्स, सेम वही फॉर्मेट जिस फॉर्मेट में अभी वेस्ट इंडीज़ प्लेयर का स्टैट्स दिखा है ना, किसका अच्छा स्टैट्स है किसका नहीं है, जिसको येलो कलर से मेंशन किया वो अच्छा स्टैट्स रखते हैं, एक नज़र में समझ जाओगे। तो बस अभी स्टैट्स पे फोकस करो, जब हम टीम बनाएंगे तो वहाँ पर हर एक प्लेयर का डिटेल्ड वाइज सिलेक्शन समझेंगे, कब किसका सिलेक्शन करना है नहीं करना है, ठीक है। तो ये मत समझना कि हम बता नहीं रहे, बस अभी आप स्टैट्स पे फोकस करो, ये मेरा कहना है। थोड़ा हेड टू हेड रिकॉर्ड देखेंगे, जब दोनों टीमें एक दूसरे के अगेंस्ट खेलते हैं तो किसका कैसा रिकॉर्ड है। वेस्ट इंडीज़ की तरफ से निकोलस पूरन नौ मैच की नौ इनिंग में दो सौ पैंतीस रन, ट्वेंटी नाइन का एवरेज है। पॉवेल अट्ठावन का एवरेज है, ब्रेंडन किंग थर्टी वन का एवरेज है, काइल मेयर्स थर्टी सिक्स, रसल फोर्टी का एवरेज है, सेफर्ट का और अकील हुसैन का ठीक ठाक सा रिकॉर्ड है। बटलर का रिकॉर्ड यहाँ पे अच्छा है, लिविंगस्टन नौ का एवरेज रखते हैं चार मैच की चार इनिंग में, जिसका अच्छा स्टैट्स है उसके नाम क्या क्या हमने ऐसे, अ, निशान कर दिया है। यहाँ पे होल्डर, अकील हुसैन और सेफर्ट का रिकॉर्ड अच्छा है। यहाँ पे आदिल रशीद तेरह मैच की तेरह इनिंग में बाईस विकेट, मोइन अली सात इनिंग में आठ विकेट है, लिविंगस्टन तीन इनिंग में चार विकेट है। तो ध्यान रखना है ये आपको किसका अच्छा स्टैट्स है नहीं है। और ये वेन्यू रिकॉर्ड है, यानी जब इस ग्राउंड पे मैच होते हैं तो किसका कैसा रिकॉर्ड है वो देख लो। निकोलस पूरन सात इनिंग में दो सौ उनतालीस रन अड़तालीस का एवरेज है। Powell, Brandon King, Kyle Mayers और सेफर्ड, इनका रिकॉर्ड अच्छा है। मोस्टली प्लेयर का हेड टू हेड में भी रिकॉर्ड अच्छा था। यहाँ पर इंग्लैंड की तरफ से किसी का रिकॉर्ड अच्छा नहीं है बैटिंग से। बटलर तेईस का एवरेज रखते हैं, ठीक है। और यहाँ पर आओ, वेन्यू रिकॉर्ड की अगर हम बात करें तो जेसन होल्डर सात इनिंग में इक्कीस विकेट है, छः इनिंग में आठ विकेट है अकील हुसैन का। यहाँ पर आप देखो आदिल रशीद पाँच इनिंग में सात विकेट, लिविंगस्टन तीन इनिंग में चार विकेट, ठीक है। तो यहाँ पे थोड़ा स्पिनर्स का रिकॉर्ड भी आपको ठीक ठाक दिख रहा होगा, रीजन मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ। ये थोड़ा प्लेयर बैटल है, देखो यहाँ पे काइल मेयर्स मोइन अली के सामने स्ट्रगल किए हैं, पाँच इनिंग में दो विकेट आउट, पाँच गेंदों में दो बार आउट कर चुके हैं। बाकी सब एक एक बार आउट हुए हैं, वो कुछ खास कंक्लूजन देता नहीं है। निकोलस पूरन आदिल रशीद के सामने थोड़ा स्लो खेले हैं एंड स्ट्रगल भी किए हैं, छत्तीस गेंदों में दो बार आउट किया। यहाँ पर आओ तो बटलर रसल के सामने अट्ठारह गेंदों में दो बार आउट हुए हैं। बाकी लिविंगस्टन सेफर्ट के सामने दो गेंदों में दो बार, अकील हुसैन के सामने सात गेंदों में दो बार। बाकी उतना कुछ खास स्ट्रगल किसी का है नहीं, थोड़ा कम गेंदे भी खेलें तो उसमें आप कुछ जज नहीं कर सकते किसी प्लेयर की स्ट्रेंथ या वीकनेस को। अब हम चलते हैं टीम सिलेक्शन की तरफ।
कीपिंग सेक्शन से जॉस बटलर को लिया है, यहाँ पर ये ओपन करते हुए दिखेंगे तो इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, प्लस विकेट कीपिंग करेंगे और टी ट्वेंटी स्पेशलिस्ट हैं। फॉर्म थोड़ा गड़बड़ है ओडीआई में, बट फिर भी एक ओडीआई में अच्छी क्रिकेट खेली थी। निकोलस पूरन देखो टॉप ऑर्डर में खिलाया जा रहा था इनको रिसेंटली टी ट्वेंटीज़ में, और मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ वन डाउन खेलें। विकेट कीपिंग ये करेंगे कि नहीं ये कहना मुश्किल है, लेकिन कभी-कभी टी ट्वेंटी में से होप के खेलने के बाद भी ये विकेट कीपिंग करते हैं। तो देखो अभी क्या होता है। अभी के लिए मैंने इनको लिया हुआ है एज प्लेयर। अगर ये विकेट कीपिंग करेंगे, बैटिंग के लिए अच्छा विकेट रहेगा तो ये कैप्टनसी के लिए भी अच्छे ऑप्शन रहेंगे।
से होप ओडीआई में फॉर्म काफ़ी अच्छा था, बट टी ट्वेंटी में ना ये थोड़ा स्ट्राइक रेट के इशू के चलते अपनी इनकंसिस्टेंसी दिखा देते हैं, बस इसी इसी चलते मैंने इनको नहीं लिया है। लेकिन फॉर्म अच्छा था अभी ओडीआई में, अगर एक साइड से एंकर करके खेलने वाली सिचुएशन आ गई ड्यूरिंग द मैच तो उस समय ये एक अच्छी पारी खेल सकते हैं। तो आप लेके जाना चाहो तो लेके जा सकते हो, स्मॉल लीग में ख़राब ऑप्शन नहीं रहेंगे। पी सॉल्ट ये आपके लिए ट्रंप पिक का काम करेंगे। देखो टी ट्वेंटी में ओपन करते हैं और एक चीज़ है कि ये ना हिट और मिस टाइप के खिलाड़ी है, अटैकिंग नेचर ऑफ गेम खेलते हैं। बस प्रॉब्लम ये है कि स्पिन को अच्छा नहीं खेल पाते। अगर ये विकेट पे ना स्पिनर्स को उतनी मदद नहीं रहती, फर्स्ट इनिंग से ही टर्न देखने नहीं मिलता, तो शायद मैं इनको सजेस्ट कर देता। और अगर इनकी टीम फर्स्ट इनिंग में बल्लेबाजी कर रही है ना तो आप लोग ले सकते हो। अगर पावर प्ले में स्पिनर्स नहीं आए तो ये अच्छा गेम खेल सकते हैं, तब आप इनको ले सकते हो। बैटिंग सेक्शन से देखो अभी के लिए मैंने Will Jacks को लिया है। Will Jacks decent option रहेंगे, बॉलिंग का कोई श्योरिटी यहाँ पे नहीं है क्योंकि ऑलरेडी मोइन अली लिविंगस्टन है इनके पास, बट एज बैटर मैंने लिया है। अगर पी, पी सॉल्ट यहाँ पे मेंशन होते ना बैटिंग सेक्शन में तो शायद मैं पी सॉल्ट को लेता, ठीक है। उसके बाद काइल मेयर्स की बात करते हैं तो काइल मेयर्स थोड़े हिट और मिस टाइप के खिलाड़ी हैं। यहाँ पर ये स्पिनर्स उतना अच्छा नहीं खेलते हैं, चाहे ऑफ ब्रेक हो या लेग लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स हो, उतना अच्छा स्पिन नहीं खेलते हैं। हालांकि पावर प्ले में यदि स्पिनर्स को नहीं लगाया और फर्स्ट इनिंग में इनकी टीम बैटिंग कर रही है तो वहाँ पर ये एक अटैकिंग नेचर ऑफ क्रिकेट खेल के अच्छा रन बना के जा सकते हैं। प्लस पावर प्ले में कभी-कभी ये एक ओवर की गेंदबाजी भी कर जाते हैं, ठीक है। तो उस एक सिचुएशन में आप इनको अपनी टीम में ले सकते हो। अदरवाइज मैंने थोड़ा सा अभी छोड़ा हुआ है, फर्स्ट इनिंग में मैं शायद लेके चले जाऊँ, सेकंड इनिंग में शायद मैं छोड़ दूंगा। हैरी ब्रुक की बल्लेबाजी देखो किस पोजीशन पे रहती है। अगर इनकी टीम चेस करेगी और ये पाँचवें नंबर से नीचे या पाँचवें नंबर पे रहते हैं तो शायद मैं इनको ना लूँ, लेकिन अगर इनकी टीम फर्स्ट बल्लेबाजी करेगी और ये पाँचवें नंबर तक मेंशन होते हैं तो शायद ये अच्छे पिक रहेंगे क्योंकि अभी ओडीआई में इनका फॉर्म काफ़ी अच्छा था। ब्रेंडन किंग ठीक ठाक पिक रहेंगे, ख़राब पिक नहीं कहूँगा क्योंकि टी ट्वेंटीज़ में इन्होंने काफ़ी अच्छी क्रिकेट खेली हुई है, लेकिन दिक्कत क्या है मोस्टली मैचेज में जो रन्स बने वो कमज़ोर टीम के अगेंस्ट बने, मजबूत टीम के अगेंस्ट रन्स नहीं बनाए। लेकिन क्या है ना कि कभी-कभी आपने देखा होगा इंग्लैंड की टीम काफ़ी ज़्यादा अनप्रेडिक्टेबल हो चुकी है, तो कभी-कभी वो काफ़ी ख़राब खेलती है। तो अगर उस सिचुएशन में फंस गए ना इंग्लैंड की टीम तो ये अच्छा क्रिकेट खेल सकते हैं। अभी के लिए मैंने नहीं लिया है। बेन डकेट फॉर्म काफ़ी अच्छा है, टेक्निक वाइज काफ़ी अच्छा बल्लेबाजी करते हैं। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है कि स्पिन को अच्छा खेलते हैं। तो अगर ये टू डाउन तक भी मेंशन होते हैं, इनकी टीम फर्स्ट बल्लेबाजी कर रही है तो आप कंसीडर कर सकते हो Will Jacks की जगह अगर आपको नहीं लेना है तो। और ये शायद मैं भी कर लूँगा अभी। उसके बाद हिटमायर का फॉर्म अच्छा नहीं है, थोड़ा स्ट्रगल करते हुए दिखे हैं। रोमन पॉवेल ठीक ठाक बल्लेबाजी कर लेते हैं, थोड़ा हिट और मिस टाइप के बल्लेबाजी, स्पिन को उतना अच्छा नहीं खेल पाते। सामने आदिल रशीद है, उनके सामने मैक्सिमम टाइम फंसते हैं, मतलब उनके सामने नहीं, उनके टाइप ऑफ गेंदबाज जैसे लेग स्पिन के सामने भयंकर फंसते हैं, तो मैंने छोड़ा हुआ है। और हैरी ब्रुक भी लेग स्पिन के सामने भयंकर स्ट्रगल करते हैं।
उसके बाद ऑलराउंडर सेक्शन से रसल को लिया है, मस्ट पिक रहेंगे। पूरे तीन चार ओवर की गारंटी तो नहीं है, लेकिन हाँ दो से तीन ओवर कर सकते हैं, प्लस बल्लेबाजी। वो शायद ना खेलें, रोमारियो शेफर्ड खेलेंगे तो गेंदबाजी बल्लेबाजी दोनों करेंगे, फॉर्म अच्छा है, मस्ट पिक। सैम करन खेलते हुए दिख सकते हैं, फर्स्ट इनिंग में डेथ में भी आ सकते हैं, प्लस बल्लेबाजी भी करेंगे, ठीक है। अगर महंगे साबित होते हैं तो कभी-कभी ओवर भी कट जाता है, बट डेथ में यूज़ होते हैं तो वो इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। क्रिस वोक्स देखो अगर खेलेंगे तो स्विंग के लिए जाने जाते हैं, यहाँ पर मुझे नहीं लगता पावर प्ले में उतना स्विंग अवेलेबल रहेगा। हाँ अगर पावर प्ले में अवेलेबल रहेगा स्विंग, यानी पिच पे घास है, तब आप इनको कंसीडर कर सकते हो। लिविंगस्टन को मैं सॉरी लिविंगस्टन को मैंने लिया हुआ है यहाँ पे क्योंकि मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ कि लिविंगस्टन मोइन अली से ऊपर आए बल्लेबाजी में, और ऑफ स्पिन के गेंदबाजी देखो ये भी ऑप्शन है और ये भी ऑप्शन है। रिसेंटली लिविंगस्टन अभी खेल रहे थे ओडीआई में तो मैंने इसलिए इनको लिया है। बाकी ऑफ स्पिन गेंदबाजी ये भी कर सकते हैं, सामने तीन लेफ्ट हैंडर है तो इनको भी लेके जा सकते हो, बट अगर इनकी बल्लेबाजी लिविंगस्टन से ऊपर मेंशन हुई ना मोइन अली की, तभी मैं इनको लेके जाऊंगा। जेसन होल्डर मस्ट पिक रहेंगे, विकेट टेकिंग गेंदबाज है, चाहे कोई भी इनिंग हो, फर्स्ट इनिंग या सेकंड इनिंग, इंपॉर्टेंट रहते हैं क्योंकि डेथ में गेंदबाजी करते हैं। हालांकि थोड़ा सा इनकंसिस्टेंट हुए हैं इधर बीच और टीम से भी इनको ब्रेक व्रेक मिला हुआ है, तो मैंने अभी के लिए ले लिया है। लेकिन क्या है ना कि अगर ये रेगुलर क्रिकेट खेलते तो ज़्यादा इफेक्टिव होते हैं। बॉलिंग सेक्शन से Topley must pick, wicket taking bowler है, यॉर्कर लेंथ का अच्छा प्रयोग करते हैं, इनके पास स्विंग एबिलिटी है पावर प्ले में। उसके बाद ये मिडल ओवर्स में भी वेरिएशंस के थ्रू अपनी गेंदबाजी से विकेट निकालने के लिए जाने जाते हैं। ओवरऑल कंप्लीट पैकेज है। उसके बाद अकील हुसैन, थोड़ा सा नंबर्स ओडी मतलब इंटरनेशनली ख़राब है, लेकिन डोमेस्टिक लेवल पे काफ़ी अच्छी गेंदबाजी करके आ रहे हैं। तो आप अगर इनकी टीम सेकंड इनिंग में बॉलिंग डालती है तो आप उस सिचुएशन में कंसीडर कर सकते हो। आदिल रशीद देखो वेस्ट इंडीज़ के कुछ एक ऐसे खिलाड़ी हैं जो भयंकर स्ट्रगल करते हैं स्पिन के सामने, तो मैंने इनको लिया हुआ है। जैसे वहाँ पे आप देखो काइल मेयर्स, ब्रैंडन किंग, नीचे रोमन पवेल, ठीक है, एक सिमरन हिटमायर, साई होप, और उसके बाद निकोलस पूरन को छोड़ दो। निकोलस पूरन भी अभी खेलने लग गए, पहले वो भी स्ट्रगल करते थे। तो बाकी के जो बल्लेबाज है वो स्पिन को उतना बेहतर नहीं पढ़ पाते हैं, बस इसी वजह से मैंने इनको कोई भी इनिंग में सजेस्ट कर दिया। अल्जारी जोसेफ फर्स्ट इनिंग की गेंदबाजी में डेथ में आ सकते हैं तो वो इंपॉर्टेंट हो जाएंगे। इवन दो सेकंड इनिंग में भी ये इंपॉर्टेंट रहेंगे, बट मेरे पास अदर गुड ऑप्शंस हैं जिसकी, जिसको मैंने लिया हुआ है, तो मैंने इसलिए इनको छोड़ा है। एटकिंसन को लिया है, स्पीड स्टार है, विकेट टेकिंग नेचर के गेंदबाज है, फर्स्ट इनिंग में डेथ में भी आएंगे तो इंपॉर्टेंट रहेंगे। मोटी यदि खेलते हैं तो विकेट टेकिंग नेचर के गेंदबाज है, कंसिडरेबल रहेंगे चाहे कोई भी इनिंग हो। अगर गेंदबाज मतलब टर्न रहा ना तो ये कंसिडरेबल रहेंगे, ध्यान रखना। बट अभी खेलेंगे कि नहीं वो थोड़ा कन्फ्यूजन है। तो देखो काफ़ी सारे अच्छे ऑप्शंस है, थोड़ा सा आपको लग रहा होगा, बस मैंने आपको सिचुएशन समझाया किस प्लेयर को किस सिचुएशन में ले सकते हो। बारीकी से समझोगे तो आपको समझ में आएगा किस प्लेयर को कब लेना है। बाकी थोड़ा कम इन्वेस्ट करना है क्योंकि लॉट्स ऑफ गुड प्लेयर्स हैं, आप सबको नहीं ले पाओगे। तो ओवरऑल एक भी प्लेयर अगर चल गया ना तो आपकी टीम के मोए मोए हो सकते हैं, तो ध्यान रखना। बाकी नीचे कोई और उतना अच्छा ऑप्शन है नहीं जो कि खेलेगा।
अभी के लिए जो टीम हो रही है वो कुछ इस प्रकार से है। कप्तानी मैंने रसल को दिया, वाइस कप्तानी मैंने बटलर को दिया है, क्योंकि बटलर ओपन करेंगे, विकेट कीपिंग करेंगे, ठीक है। रसल डुअल रोल निभाएंगे। आपको चाहिए तो आप जेसन होल्डर को कैप्टन वाइस कैप्टन कर सकते हो, सैम करन को भी कैप्टन वाइस कैप्टनसी कर सकते हो। मैंने आपको बताया हुआ है इनकी इंपॉर्टेंस कब ज़्यादा बढ़ जाएगी, तो अकॉर्डिंगली कर सकते हो। इस टीम में आपको कैसे चेंजेस करने हैं वो भी मैंने आपको बताया हुआ है। हर एक प्लेयर की सिचुएशन वाइज सिलेक्शन वीडियो में ऑलरेडी समझाया है, बस आपको सिचुएशंस मैच कंडीशंस का पता होना चाहिए, जो कि आफ्टर टॉस पता चलती हैं, और मैं टेलीग्राम पे आपको बता देता हूँ। तो फर्स्ट ऑफ ऑल टेलीग्राम से जुड़ जाओ, वीडियो के डिस्क्रिप्शन एंड कमेंट सेक्शन के सबसे पहले कमेंट में लिंक मिल जाएगा, फटाफट जाओ जुड़ जाओ। जब वहाँ जुड़ जाओगे तो आपको हर एक प्लेयर की और जो भी सारी मैच कंडीशन है वो सारी अपडेट मिल जाएगी, और आपको वीडियो में हर एक प्लेयर का detailed wise situation wise selection बताया गया है। दोनों को मर्ज करना, खुद से अपनी बेहतर टीम बना पाओगे। ये स्मॉल लीग की टीम है, इसे ग्रैंड लीग में लगाने की गलती मत करना। ग्रैंड लीग के लिए Moeen Ali, Ben Duckett, Alzarri Joseph, Kyle Mayers और ब्रेंडन किंग, इन लोगों को एज प्लेयर रोटेट करो। बाकी ये जो चार ऑप्शंस बताएं इनमें अगर आप इनको भी ऐड कर लोगे तो इन पे आप कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी रोटेट कर सकते हो और आपकी ग्रैंड लीग के बहुत ज़्यादा कॉम्बिनेशन बन जाएंगे। और अगर आपका लक अच्छा रहेगा तो आपकी रैंक भी अच्छी आ सकती है, क्योंकि ग्रैंड लीग में लक बहुत ज़्यादा मैटर करता है। बाकी ये स्मॉल लीग की टीम है, इसमें कुछ भी चेंज होगा हम आपको अपने टेलीग्राम चैनल पे इन्फॉर्म करेंगे बिल्कुल फ्री में। तो अगर अभी तक आप हमारे टेलीग्राम चैनल से नहीं जुड़े हो तो टेलीग्राम चैनल से जुड़ जाओ, जिसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन एंड कमेंट सेक्शन के सबसे पहले कमेंट में दे दिया गया है। फटाफट जाओ जुड़ जाओ, इंपॉर्टेंट इसलिए बताया जाता है। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।